हेलो फेंड्स आज मैं आपको इंग ये 2003 की कोरियन रोमेंटिक मुवी एक्स्प्लिन करने वालो हम सब के पास बहुत ही कम टाइम होता है पर इस टाइम को सही तरीके से खुशी से जीना यही इंपोर्डन्ट है एक ब्यूटिफुल मैसेची मुवी देती है तो चलिए इस ब् अदमी के बारे में उससे पता नहीं है मीना रात में जब घर आती है तो बैले देख रही हुती है इसे बैले से लेकर बहुत ही f Chandian होती है इसकी मदर उसक पास आती है मिना उसे कहती है कि आगर ये कोरिया में होता तो मैं hundred percent जाती हूँ इसकी मदर कहती है की एकर ये को dil रह जाते वक्त मीना अपनी मदर को किस नहीं करती पर उसे कमपल्सरी उसकी मदर बुलाती है मीना किस करने के बाद स्कूल में आ जाती है स्कूल में टीजर जब पढ़ा रहे होती है तो सब लड़किया उसे पूछने लग जाती है वो कहती है कि क्या आपने कभी प्यार नहीं किय आप अपनी पैर की हमें स्टोरी सुनाओ टीचर कुछ बोलने रहे होती तो लटकिया गहती है कि वो सिगनल वाले की स्टोरी हमें सुनाओ यह स्टोरी मीना को अभी पता नहीं चलती थोड़ी देर में मीना के टीचर उसे बास बुराते हैं वो कहते हैं कि सेमिस्टर के मीड में तुम आ चुकी थी अगर तुम्हें कुछ सवाल हो तो तुम मुझसे पूछ सकती हो मीना को कुछ भी सवाल नहीं होता और जा रहे होती है तब ही उसे उस आदमी की याद आ जाती है वो कहती है कि वो सिगनल वाला आदमी कौन है वो यहाँ क्या करता है यह टीजर कहते है कि वो आदमी जब स्कूल में था तब उसे एक लड़गी से प्यार हो गया था वो एक दिन सिगनल क्रॉस कर रहे थी और उसका ऐसिडन्ट हो गया वो उसे इतना प्यार करता था कि हर दिन वो signal पर खड़ा रहता है और किसी का भी accident ना हो इसलिए वो हमेशा ध्यान रखता है रात में मिना की मदर मिना की नर्स से बात करे हैं यह हमें दिखता है मिना बच्पन से यह हॉस्पिटल में थी एक बीमारी है जिससे वो हमेशा बीमार पढ़ती रहती है यह कभी भी मर सकती है इसकी condition जिस बच्चों को होती है वो बहुत ही जल्दी मर जाते है इसलिए हमने देखा था कि मिना को बहुत सारे medications लेने पढ़ते है यह नर्स मिना की मदर को कह रहे हुती है अगर तुम मिना की ख्याल रखना है तो तुम उसे हॉस्पिटल में रखो मिना की मदर कहती है कि वो इतने साल तक जी है एक मिरायकली है अगर वो थोड़ी दिन भी जिन्दा रहे पर हॉस्पिटल में उसे बहुत ही पेन होता है मैं उसे दर्द नहीं देना चाहती मिना स्कुल से वापस आने के बाद रात में अपने हेड़फोन्स पर खिड़के में गाने सुन रहे होती है हमें दिखता है कि एक लड़का जिसका नाम होता है यंग ये नीचे कच्रा फिकने के लिए आता है ये खिड़के में मिना को देखता है मिना को देखकर उसे हाथ दे तो कहता है कि तुम बहुत ही रूट हो मिना सिगरेट फेक थी है तो उससे वो लाइटर भी मांग लेता है मिना अपना लाइटर फिर से वापस लेना चाहती है पर कहता है कि अगली बार हम मिलेंगे तब मैं तुम्हें यह लाइटर दूगा नेक्स दिन मीना और उसकी मदर असे से जा रहे होते है तब यंग उनसे मिल जाता है मीना के मदर को अपने आपको इंटर्डूस कराता है मीना को कहता है कि जल से जल मैं तुम्हें वो लोटा दूँगा मदर मीना को चीडाने लग जाती है वो कहती है कि यह तो तुम्हारी टाइप का है मीना कहती है अगर तुम्हें इतना पसंद है तो तुम ही इसे रख लो इन दोनों की रिलेशनशेप बहुत ही प्यूटिफुल होती है एक दूसरे के अच्छे हैं फ्रेंड्स होती है मीना अपनी मदर को मदर भी नहीं बुलाती डारेकली उसकी नाम से कभी-कभी पुकारती है आज मदर मीना को एक सेलफोन गिफ्ट करती है मीना जब बुक स्टोर से घर वापस आ रहे होती है तो यंग उससे फिर से मिलता है मीना कहती है कि मुझे तुम क्यू सता रहे हो यंग कहती है कि मुझे तुम क्यू सता नहीं रहा मैं तुम्हारा सिर्फ पीछा कर रहा हूँ यंग कहती है कि मुझे तुम अच्छी लगती हो इसलिए मैं तुम सताता हूँ इसके पीछे एक psychological भी एक reason है हमारा दिमाग हमेशा हमारी problem solve करता रहता है मैं अगर थोड़ा सा तुम्हें तंग करूँगा तो तुम हमेशा मेरे बारे में सोचती रहोगी मिना ने भी ये टिवी पर देखा हुआ होता है मिना फिर उसे पूछती है मेरा lighter कहा है वो तुम मुझे दो यंग कहता है कि अभी तो मेरे पास हो नहीं है रहो उसके पास एक bag होती है जिसे हो candy निकाल कर मिना को देता है मिना ले नहीं ने रही हुती तो यह कहता है Candy नहीं मेरा दिल है मिना फिर वहाँ से भाग जाती है मिना ने स्कूल में अपना फोन कुम कर दिया था उसकी मदर उसे वो देने के लिए आती है मिना अपने मदर से बात कर रही हुती है तभी उसे यंग का कॉल आ जाता है यह पहली बार उसे काट देती है यंग फिर से कॉल करता है और कहता है प्लीज काटो मत अगर तुम बात नहीं कर सकती हो तुम मत करना यह उसे रात में खिड़की पर बुलाता है फोन बंद हो जाने की बाद मीना अपने मदर के पास बैठती है यह कहती है कि क्या तुम फादर को याद करती हो मीना की मदर कहती है कि हाँ कभी-कभी मैं उन्हें याद करती हूँ पर मैं उन्हें आप भूल चुकी हूँ, मदर मीना से बोचती है, किस तरह का प्यार तुमें चाहिए, मीना कहती है, कि मुझे इस ट्राइफिक लाइट वाले जैसा चाहिए, अगर आपका प्यार कंप्लेट भी नहीं हो सका, पर फिर भी दुनिया को ठुकरा कर, सिधियों तक चलने वारा प्यार मुझे चाहिए, ट्राइफिक वाला आपमी अपने प्रेमी का से जिंदगी भर प्यार कर रहा है, इसी तरीक का प्यार इसे चाहिए, रात में मदर ली सुके फादर की सब इमेजे स्वेगरे देखती है, ये बोल रहे होती है, कि मैं हमेशा तुमें खिड़की में बुला होता है, पर उसे इग्नोर कर रहे होती है, बहुत रात हो जाती है, तो खिड़की में आ जाती है, पर उसे यांग कही भी नहीं दिखता, निकस दिन जब वो स्कूल से वापस आती है, तो यांग ने उसके लिए गिफ्ट भेजावा होता है, जब वो यंग फिर से मिना से मिलना चाता है तो खिड़की से बाहर से छोटे से पत्तर उसके खिड़की पर डाल रहा होता है गाड जब इसे स्पोट कर लेता है तो कहता है कि बड़े-बड़े उंदीर वहाँ थे यहां से हो असकर भाग जाता है मिना एक्च्वल में आई थी इसी वज़े से वो घर पर नहीं थी मिना हमेशा गलोज पहिन कर रखती है उसके हाथ में सिर्फ जारी उंगलिया होती है इसी वज़े से इसके कोई फ्रेंड नहीं थे यह मॉल में एक प्रेगनन लेडी को देखती है अपनी मदर से फिर यह पूछती है तुम्हें सोनोग्राफियो में दिखा होगा कि मेरे इसे हाथ है इससे कम एनमेली होने पर लोग एबोर्शन करवा देते है तुमने क्यों नहीं करवाया था मदर कहیती है कि तुमारे जो फाजर है यो तुमारे फाजर नहीं है एक्च्वल में तुमारे फाजर एक एलियन थे और उनकी last निशा नहीं तुम हो मीना इस पर थोड़ा सा बिलिव करती है और फिर उसकी मदर उसका बहुत मज़ाग उड़ाती है नीज़ दिन मीना फिर टर्टल लोटाने के लिए यंग के पास जाती है यंग एक छोटी से स्टूडियो अपार्मेन में रहता है वो एक फोटोग्राफर होता है तो वहाँ बहुत सारी फोटो लटका ही हुए होती है यंग इससे ये टर्टर ले रहा होता है तो मिना कहती है कि क्या ये मेरे लिए गिफ नहीं था यंग कहता है कि अकेले नहीं रह सकते इसकी प्रेमी के साथ इसे रहना पड़ेगा ये फिर मिना को और एक टर्टर लाता है और उसे दे देता है मिना उसे फिर से अपना लाइटर मांगती है यंग साथ जागा ढूरने लग जाता है पर कहीं भी उसे लाइटर नहीं मिलता एक temporary लाइटर वो उसे दे देता है वो मिना से कहता है कल मैंने जब तुम्हें फोन लगाया था तब तुम्हारा नंबर मैंने मेमराइज कर लिया था मुझे फिर से तुम्हारा नंबर दो ये नंबर जब वो ले रहा होता है तो ये फ्लोर पर लिखता है इसे लगता है कि एरेज हो जाएगा मिना जब चेक करती है तो ये एरेज नहीं हो रहा होता मिना अपने नेवर को बुलाती है और सब इस काम में लग जाते है फिर भी यह नमबर इरेज नहीं होता मिना की मेड पहचान जाती है कि यह नमबर मिना का है यह कहती है कि यह तो फोटोग्राफर है इससे तुम बहुत सारी इमेजिस ले सकती हो इसके बाद हम देखते है कि बैलकनी में मिना और यंग खड़े होते है मिना यंग के कैमेरे से फोटोज ले रही होती है यंग उसे सही तरीके से फोटो कैसे लेने है यह सिखाता है यहां यंग कहता है कि पहली बार मैंने तुम्हें जब देखा तब से मुझे तुम पर करश हो गया था मिना थोड़ी सी अंकमफरिबल हो जाती है और घर जली जाती है रात में जब यंग नीचे से जा रहा होता है तो मिना उसे छुप के से देखती है मिना और उसकी मदर जब मूवीज में जाते है तो उसकी मदर उसे खुब चीड़ाती है इसे पता है कि मिना का यंग के साथ कुछ चल रहा है मिना जब घर से जा रहे होती है तो यंग उपर से एक छाता फेकता है वो कहता है कि आज बारिश आने वाली है मिना आज उसके नर्स से मिलती है मिना की जो नर्स होती है ये भी उसके अच्छी फ्रेंड होती है मिना उसे बुछती है कि क्या तुमारा कभी बॉइफरेंड था नर्स कहती है कि बहुत सारे लड़की मेरे लाइफ में आये थे पुर मुझे पता नहीं कि यह मारे boyfriend थे या नहीं थे यह nurse पर excited हो जाती है मिना से बुच्छती है क्या तुम्हारा boyfriend है मिना कहती है कि मुझे पता नहीं है nurse पर उसे सला देती है कि feelings होती है तुम्हें तुम्हारे instinct पर ध्यान देना चाहिए और इसी को follow करना चाहिए तुम्हें डरा हुआ महसूस हो सकता है पर यह जो feeling से यही important होती है मिना फिर यंग को call लगाती है और कहती है कि क्या snacks खाने है इसे लगता है कि sex के लिए बुच रही है यंग फिर serious हो जाता है यह कहता है हमें पहले एक दूसरे को जान लेना चाहिए और हम एक दूसरे के साथ अच्छा सा time कुज़रे फिर हम यह कर सकते है यंग को ऐसा रगा इस पर मिना बहुत हसने लग जाती है इस दिन यह दोनों एक दूसरे के साथ time spent करते है यह जब बस में चाहिए तो यंग की आईस क्रीम एक लेडी पर गिर जाती है मिना अपने गलव से यह पोच्छती है यंग फिर कहता है कि यह तो खराब हो चुके अपने शर्ट से उसके हाथ पोचने लग जाता है इसके हाथ abnormal है तो सब लोग उसे देखने लग जाते है यंग मिना का हाथ लेता है और कहता है कि रेजर भी में सब लोग को हम अब माल डालने वाले है मिना embarrassed होती है पर इससे वो हसने लग जाती है इसकी मदर जिस तरह से इसे अच्छे से treat करती है उसी तरह से यंग भी उसे treat करता है रात में नीचे की खिड़की से यंग उससे बात करता है इन दोनों में अच्छी सी friendship डेवलोप होने लग गई है वाच्मन ये सब देता है जिस तरह से हर वाच्मन होता है उसी तरह से मिना की मदर को वह सब कुछ बता देता है मिना की मदर इस सब को ignore कर देती है रात में मिना यंग को पार्क में लेकर आती है उसने उसके साथ turtles भी लाए हुए होते है यंग से कहती है कभी कभी इने fresh air मिलनी चाहिए यंग को एक सवाल आता है वो मिना से कहता है कि तुम अपनी मदर को डारिक ले उसके नाम से क्यों पुकारती हो मिना कहती है मेरा इस तरके से हाथ था तो इसे वज़े से कभी भी मेरे फ्रेंड्स नहीं बने थे और अगर बनते भी थे तो थोड़े टाइम में वो मर जाते थे मेरा कोई भी फ्रेंड नहीं था एक दिन मेरी मदर कोश्यूम में आई और मेरा फ्रेंड होने का प्रिटेंड उसने किया इसके बाद से हम अच्छे से फ्रेंड बन गए यंग कहता है कि तुम और तुमारी मदर की रिलेशन्शिप बहुत ही ब्यूटिफुल है मीना के स्कुल में सब लड़किया अपनी होरोसकोब देख रही होति है इसमें मीना देखती है कि लव साइन जो है यह इसके लिए अच्छा है जब वो यंग से मिलने के लिए आती है तो लव साइन बना हुआ टीशट ही पहन कर आती है मिना यंग के गर पर बहुत सारे हवाई की इमेज़ेस देखती है यह उसे इसके बारे में पुछती है तो यंग वहाँ बहुत बार जाकर आया हो ओता है यहाँ के एनिमल्स, यहाँ की बीचेस इन सब के वो फोटोज लेता है मिना यहाँ पानी में का एक टर्टल भी देखती है यह यंग से बुछती है कि क्या हमारे पास जो टर्टल है यह भी बड़े होने के बाद इतने ही बड़े बनेंगे यहाँ कहता है कि तुम तो बहुत ही सिली हो इनकी परजादी ही अलगे ये कभी भी इतने बड़े नहीं बनेंगे मिना कहती कि तुम तो स्मार्ट हो इसी वज़े से तुम बजसुरत हो इसका भी वो यहाँ मजाग ले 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 थी है मिना को हमेशा से बैले देखना था उसे फैसिनेशन थी तो बैले के स्टूडियो में है उसे लेकर आता है यहाँ पर यंग बहुत सारे फोडर्ज लेता है और मिना को तयायर होने के लिए कहता है मिना को भी बैले प्रैक्टिस वा आज करवाने माला होता है मिना की बहुत सारे ब्यूटिफुल फोडर्ज लेता है मिना ये प्रैक्टिस कर रही होती है तब ये उसे चक्कर आ जाती है इसी कंडिशन की वज़े से ये कभी भी बिमार पढ़ सकती है मिना की मदर और नर्स वहा होती है मिना जब आग खोलती है तो कहती है कि ब्लीज तुम अपने काम पर चली जाओ मैं अपने आपका खैल रख सकती हो मिना खोल्ष की वज़े से किसी की भी लाइफ डिस्टरब हो ये अच्छा नहीं लगता नर्स मदर से कहती है कि तुम्हें अब मिना को हस्पिटल में एडमिट करो आना चाहिए मदर कहती है कि मैं यही करना चाहती थी पर एक दिन मिना ने अपनी नस काड ली थी उसे नॉर्माल ही लाइब चीनी है मिना की मदर अब रोने लग जाती है कहती है कि वो जादा से जादा जी है यही मैं चाहती हूँ यंग मिना को एक गीफ्ट लेता है यह बैले के शूज होते है मिना जब यंग से फिर से मिलने के लिए जाती है तो इस बार यंग की पूरी वाल मिना के पिक्चर से ही भरे हुई होती है मिना जब पाग में थी, बैले में थी जब भी उसके साथ हो था सब बहुत थी beautiful pictures उसने उसकी ली थी मिना जब उन्हें मदर के साथ होती है तो उसकी मदर कहती है कि next month हम यूरोप जा सकते है उसकी मदर ने बहुत सारे पैसे अब सेव कर लिये है और बैले देखने के लिए यूरोप जा सकते है मिना कहती है कि अब मुझे बैले नहीं देखना इसे अब हवाई जाना होता है ये भी उसे यंग के साथ जाना होता है इसके लिए अपने मदर को वो कन्विंस कर लेती है नेक्स दिन यंग और मिना अपने नेल्स पर एक दूसरी की इमेज बनाते है ये पाक में आते हैं और खुब मज़े करते है यंग मज़ा करता है और कहता है यह जब भी मैं टॉरेट जाओंगा तो हमेशा मुझे अनकमफरडबल लगेगा मिना की इमेज उसके नेल से और बनी हुई है तो उसे लगेगा कि हमेशा उसे देख रही है मिना उसे पाने में गिरा देती है बहुती ब्यूटिफिल मुमेंट एक दूसरे के साथ गुजार रहे होते है रात में मिना अपने मदर को जब सुलाती है तो उसके मदर के रूम में उसके फादर की जो सब चीजे है यह देखने लग जाती है मदर की डायरी में जो सब लिखा हुआ होता है वो सब वो पढ़ती है उसे अब महसूस होता है कि उसकी मदर भी बहुत ही अकेली ही है वो हमेशा उसके फातर को याद करती रहती है अब मीना बहुत ही सैड हो जाती है वो रात में भी बहुत रोती है अगले दिन में यंग से नहीं मिलती यंग फिर उसके स्कूल में बोच जाता है आज बारिश हो रहे होती है तो यंग ने उसके लिए छाता लाय होता है यह दोनों जब रस्ते से जा रहे होते हैं तो वह फिर से सिगनल वाले को देखते है मिना कहती है कि आदमे बहुत ही घटिया है किसी से प्यार करना और इसके प्यार में हमेशा से रहना इसे कितना दर्द महसूस होता होगा इस सिगनल वाला आदमे भी बारिश में रो रहा होता है यंग कहता है कि मुझे तो बहुत ही फॉर्चुनेट है लगा किसी की प्यार में पूरे लाइफ तुम गुजार दो इससे अच्छा क्या हो सकता है मिना अपने मदर के साथ लंच कर रही होती है अपनी मदर को कहती है कि तुम भी अकेली हो चुकी हो या अपनी मदर को कहती है कि जब मेरी शादी हो जाएगी तो मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकूंगी इसलिए तुम भी अपशादी कर लो मिना की मदर इसे मजाग में लेती है मिना सिरेसली अपनी मदर को कह रही होती है कि उसे किसी को ढोड़ना चाहिए मिना को लगता है कि जल से जल वो गुजर जाएगी इसके बाद अपनी मदर का खैल रखने के लिए कोई चाहिए क्योंकि वो अकेला महसूस ना करे मिना यंग को बहुती सुबे सुबे ही बाहर लेकर आती है उसने उसके साथ टर्टल्स भी लाय होई होती है आज वो बहुती खुश होती है इस बल में वो बहुती खुश है तो इसे वो कैप्चर गरना चाती है यंग कैमेरे में टाइमर लगाता है और इन टर्टल्स के साथ ये दोनों फोटोज लेते है अब हमें बहुत सारी इमेजेस दिखाए जाती है जिसमें ये दोनों खुश है अच्छे से बल ये गुजार रहे है मेना यंग के साथ एक्वारियम आयू हुई होती है वहाँ पर वो टर्टल देखना चाती है पर उसे कहीं भी नहीं दिखती है उसे लग रहा है कि वो हवाई जानी पाएगी यही उसे चक्कर आ जाती है इसकी कंडिशना बहुत खराब हो चुकी है यंग को बहुत ही दूख होता है डिस्टर्ब हो जाता है रस्ते से जब चल रहा होता है तो एक हवाई का पोस्टर देखता है उस पोस्टर को फाड़ने लग जाता है मिना का सबना था कि वो हवाई जा सके पर वो जा नहीं सके की तो इससे बहुत ही दर्दब हो रहा है यही रोने लग जाता है नेकसिन में में दिखता है यंग मिना की मदर से मिलता है मदर ने यंग को पैसे दिये थे मिना से मिलने के लिए उसे अपनी गल्फेंड बनाने के लिए Yang को अब सचमच मिना से प्यार हो गया है वो कहता है कि अगर मैंने ये सब पैसे लिए तो ऐसा होगा कि पैसों के लिए मैं उससे मिला था मिना की मदर उसका प्यार देखकर कहती है मैं बहुत ही सौरी हूँ मुझे नहीं करना चाहिए था नेक सिर्म में में दिखता है कि मिना कि ये होस्पितल में यंग आया हुआ है मिना हवाय जा नहीं सकती है तो हवाय के सब description उसे देता है किस तरह का weather आ है किस तरह की scenery आ है मिना unconscious होती है फिर भी इसके आख में आसु आ जाते है यंग उसे कहता है कि हवाई में बहुत क्लियर पानी है ये पानी एक तरह का गूडलग होता है मिना अपने सपने में ही वो यंग के साथ उस पानी में है उसके आसपास टर्टल घूम रहे है यह जो टर्टल है इसके प्यार की निशानी है जो भी उसे चाहिए था ये सबने वो जी लेती है हवाई में बीच पर संसेट देखते है और एक दुसरे को किस करते है ये सब sweet memories वो सबने में जी लेती है ये एक मीना के लिए एक अच्छा सा bracelet लाता है और उसे पहना देता है उसका हाथ मीना के हाथों में लेता है और एक फोटो निकालता है अब हम देखते हैं कि थोड़ा समय गुजर चुका है मीना अब इस दुनिया में नहीं रही इसका जब एक्जिबिशन जलता है तो मीना के साथ हाथों में जब उसका हाथ था तो जो उसने फोटो लिया था यह फोटो उसने वहाँ लगा हुआ होता है मिना की मदर यंग से मिलने के लिए आती है उसे ये सब करवानी के लिए वो सौरी के थी है मिना ने मनने से पहले यंग के लिए गिफ्ट बनवाया था ये मिना की मदर अब यंग को देने के लिए आई हुई है मिना की मदर घर पर आती है उसकी डायरी जब देखती है तो मिना ने उसकी डायरी में कुछ लिखा हुआ होता है मिना को बता था कि यंग को मिना के मदर नहीं पैसे दिये है इसमें लिखा होता है तुमने जो किया वो तुमारे लिए हार्ड हो सकता है पर इसके लिए मैं बहुत ही thankful हूँ मेरे पास जितने भी दिन अब बचे हुए है इसमें बहुत ही happy हूँ मरने से पहले खुश रहे कर यही gift में तुम्हें देना चाती हूँ यंग मिना का gift खोलता है मिना की drawing book इसमें होती है यह दोनों खीड़के से बात करते थे इन दोनों का प्यार signal वाले की तरह ही है इसलिए signal वाले की image भी आ होती है इन दोनों का love अब अमर हो चुका है यंग यह सब देखकर रोने लग जाता है और कभी भी वो उससे नहीं भूलेगा यह movie हम से कहकर जाती है कि हमारे पास भरे टाइम कम हो पर फिर भी हम एक दुसरे से प्यार कर सकते है और जो moment हमारे साथ है वो एक पुरी lifetime की तरह जी सकते है यह जो हमारा time है इसमें हम खुश रह सकते है हम सब के पास एक limited ही time होता है तो क्यों ना इसे सही से जिया जाए एक beautiful message के साथ इस movie end हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लागाऊगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी ऐसी movies लेकर आता रहूंगा तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइक पर दीजी और bell notification आइकन दबाना में मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खयाल रखिए